हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप आप सभी अच्छे हों। तो आज जो है हम पेपर यहाँ पे डिस्कस करेंगे ड्राइंग का। ओके, यहाँ पे हमारा पेपर ड्राइंग का ये वाला जो है वो hp Board जो कि अपर हिमाचल में पेपर जो है ये आपका हो चुका, फाइनल एग्ज़ाम जो है हो चुका है और अब जो है पेपर आपका हंड्रेड मार्क्स का आएगा, राइट। तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन जो है आपके रिपीट हो सकते हैं और अगर रिपीट नहीं भी होते हैं तो एक आपको समझ बन पाएगी कि आपको पेपर जो है किस तरह से आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, राइट। तो वो कुछ इंस्ट्रक्शन है तो आप इन्हें ज़रूर देखें। हम सीधे ही क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, भाग को। तो भाग को जो है वो आपका निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर छांट कर आपने लिखने हैं और ये जो है पहला प्रश्न आपका टेन मार्क्स का आएगा, राइट। तो ये जो है आपका टेन मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा और मल्टीपल चॉइस जो है वो इसमें रहेगी। सो फूलदान का निचला भाग किस प्रकार का होता है? अंडाकार होता है या आयताकार होता है या फिर वर्गाकार होता है? तो इसका जो है वो सही आंसर जो है वो अंडाकार होता है। ओके, और आप भी साथ साथ में मुझे बताएं कि आपको कितने क्वेश्चन जो हैं आपके सही हुए। कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं कि मेरे ए पहले क्वेश्चन में एक से दस के इतने मार्क्स जो है वो बनते हैं, राइट। तो इससे आपकी रिवीजन भी साथ साथ में हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तु चित्रण में किस सीट नंबर की वस्तु को समांतर स्थिति होगी? क्या वो छः की होगी, क्या वो चार की होगी, क्या वो सात की होगी? तो इसका जो है आपका सही आंसर जो है वो ऑप्शन फोर, ऑप्शन जो बी है और इसका आंसर जो है वो four. Okay, and next, double roti का आकार कैसा होता है? तो बच्चों आप सभी ने डबल रोटी खाई होगी, बिल्कुल खाई होगी और बर्गर भी खाया होगा, तो आप सभी जानते हैं इसका आकार जो है आ, गोलाकार होता है। ओके, जिस तरह से यहाँ पे ड्रॉ हुआ ठीक वैसे ही गोलाकार। जामुनी रंग किस श्रेणी में आता है? तो जामुनी रंग जो है वो आपकी कौन सी श्रेणी में आता है? क्वेश्चन ये है, क्या वो प्रथम है, क्या वो तृतीय है या फिर द्वितीय है? तो यहाँ पे अगर आप सोच रहे हैं ऑप्शन सी और द्वितीय श्रेणी, तो आपका आंसर जो है बिल्कुल सही है। ओके, और आगे हम बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से आप सभी से मैं ये कहना चाहूँगा कि अपनी क्लास चैनल को जल्द से जल्द जो है वो आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेंगे और भी पेपर्स। आपके एग्ज़ाम टाइम है तो कुछ ना कुछ यहाँ पे स्टडी मटेरियल और hp Board की जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन होती है उसकी अपडेट जो है वो सबसे पहले आपको इसी चैनल पे मिलेगी। तो क्वेश्चन नंबर फाइव, इंद्रधनुष में सबसे नीचे का रंग जो है वो कौन सा होता है? तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बता दूं तो वो अगर आप शब्द याद कर लें तो इसके रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन आएगा वो आपको याद हो जाएगा। वी आई वी विप ग्वेर, जी वाई ओ आर, राइट। तो one two one two three four five six seven, ये इंद्रधनुष के सात रंग है इस तरह से। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया इंद्रधनुष में सबसे नीचे का रंग कौन सा है, तो वो होगा आपका पहला जो है वो बैंगनी है। यहाँ से क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि इंद्रधनुष का सबसे पहला रंग कौन सा होता है, तो पहला जो है वो आपका जो है वो वायलेट यानी कि बैंगनी, फिर इंडिगो, ब्लू, ग्रीन। ग्रीन जो है वो आपका देखिए यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में है, इसके आसपास जो है वो, इसके आसपास जो है ग्रीन के आसपास कितने रंग है, तीन यहाँ है, तीन यहाँ है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से भी आ सकता है कि सेंटर में कौन सा रंग होता है, तो उसका आंसर ग्रीन होगा। और लास्ट की बात यहाँ पे पूछी गई है तो लास्ट में कौन सा रंग आ रहा है आपका, रेड। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी रेड। इंद्रधनुष में सबसे नीचे वाला रंग कौन सा है, रेड। अगर मैं पूछूं पहले का तो आप बोलेंगे बैंगनी। अगर ये पूछा जाए कि अगर आपको ये भी आ सकता है कि मध्य में कौन सा रंग होता है तो वो होता है ग्रीन, और लास्ट में कौन सा होता है रेड। ओके, तो यहाँ से आपका बिब जो है आप ये शब्द याद रख लें। आप कोई भी अगर इंद्रधनुष के बारे में क्वेश्चन पूछेगा तो यहाँ से आप बता पाएंगे। Okay, and next, drawing sheet का आकार कैसा होता है? बिल्कुल ये तो आप सभी जानते होंगे। क्या वो घनाकार होता, आयताकार होता, वर्गाकार होता, तो वो जो है वो आपका आयताकार होता है। ओके एंड नेक्स्ट, वाहनों के टायर किस प्रकार के होते हैं? आप सभी जानते हैं, बेलनाकार, अंडाकार या वृत्ताकार। वो होते हैं आपके, वो होते हैं आपके ये वाले वृत्ताकार। तो ऑप्शन भी यही है और मैंने आपको आंसर भी बता दिया। ऐसे सम क्षेत्र जो गोल रेखा से घिरा हो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये भी, तो इसका आंसर जो रहेगा वो भी आपका वृत्त, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो इसका सही आंसर रहेगा। ओके, छोटे फुट रूल में कितने सेंटीमीटर होते हैं? आ, कहने का तात्पर्य है कि जो आपका आ, फुट्टा जिसे आप लोकल लैंग्वेज में कहते हो उसमें कितने आ, सेंटीमीटर्स होते हैं, तो इसका आंसर क्या वो ए होगा बारह सेंटीमीटर, अठारह सेंटीमीटर या फिर पंद्रह सेंटीमीटर। तो इसका जो ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर होगा। ओके, ऑप्शन सी यानी कि पंद्रह सेंटीमीटर। सब्जियों में बैंगनी बैंगन का रंग कैसा होता है? तो आप मुझे बताएं, सभी ने बैंगन खाए हैं, आपने देखे भी होंगे। क्या उसका रंग नीला होता है, क्या उसका रंग हरा होता है, क्या उसका बैंगनी होता है? हरे भी होते हैं बैंगनी, वाइट कलर के भी होते हैं। और यहाँ पे जो है आपका आंसर, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजिंग सा है, लेकिन इसका मैं सही आंसर जो है आपको बताऊंगा। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही आंसर है, बैंगनी रंग। ओके, वायलेट जिसे कह सकते हैं हम। अब हमारे पास जो है वो भाग खो आ रहा है। भाग खो जो है वो टू मार्क्स का रहेगा, यानी कि टोटल जो है वो आपका थर्टी मार्क्स के जो है वो क्वेश्चन यहाँ से तीस अंक बनेंगे आपके, तो बहुत इम्पॉर्टेंट है। और आगे बढ़ने से पहले आपसे वही बात, आप ज़रूर अपनी क्लास चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया, टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, उसे भी सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। और ये जो सारा पीडीएफ है मैं वहीं पे डाल दूंगा, आप वहाँ ज्वाइन करें। और मुझे यहाँ पे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके बता दें कि हमने ज्वाइन किया है, तो मैं जल्द से जल्द जो है वो पीडीएफ उसका टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। और बेल आइकन भी जरूर दबाएं, क्योंकि हर पेपर जो आपको यहाँ पे मिलने वाला है। सो निम्न रंगों में शीतल रंग कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या वो क्या वो आपका नीला रंग है, क्या वो आपका पीला रंग है, क्या वो आपका लाल रंग है? तो आपका जो शीतल रंग है वो है आपका ऑप्शन ए, यानी कि नीला रंग। ओके, तो ये आपका जो है शीतल रंग है। एंड नेक्स्ट, वस्तु चित्रण में दूसरी पंक्ति में कितने विद्यार्थी बैठते हैं? जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वस्तु चित्रण में सात, छः, तेरह। तो मैं आपकी जानकारी के लिए यहाँ से क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि टोटल कितने विद्यार्थी बैठते हैं, तो आप यहाँ पे उसका अगर इस तरह का क्वेश्चन होगा तो उसका आंसर जो रहेगा वो तेरह। और यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं पूछा गया है टोटल, तो यहाँ पे आंसर जो है दूसरी पंक्ति में बैठते हैं छः। अब देखिए दूसरी पंक्ति में छः बैठते हैं तो बाकी कितने बचे, तेरह माइनस छः, यानी कि आपके पास आंसर सात। अगर क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाए कि पहली पंक्ति में कितने बैठते हैं तो उसका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन ए, यानी कि सात। पहली पंक्ति में बैठते हैं हमारे सात और दूसरी पंक्ति में बैठते हैं छः, यानी कि टोटल मिला के तेरह। आगे बढ़े हम, वह रेखा जो केंद्र से गुजरती हुई दोनों ओर परिधि पर समाप्त होती है उसे क्या कहते हैं, वृत्त कहते हैं, अर्धव्यास कहते हैं या फिर व्यास कहते हैं। तो उसे हम कहते हैं, तो इसका जो आंसर रहेगा वो होगा अर्ध व्यास। ओके, ऑप्शन सी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। और निम्न में अनियमित आकार की वस्तु कौन सी होती है? पुस्तक का भी आकार होता है, आयताकार, गिलास का भी होता है, वो बेलनाकार है। और यहाँ पे बचता है हमारे पास एप्पल, सेब। सेब जो है इसका सही आंसर रहेगा। आगे बढ़े हम, समसट भुज का आंतरिक कोण कितने अंश का होता है? जी हाँ, क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि बाहरी कोण जो है वो कितने अंश का होता है। तो यहाँ पे आंतरिक कोण की बात की गई है, तो यहाँ पे आंसर है ऑप्शन ए यानी कि 108 डिग्री। ओके एंड नेक्स्ट, नीला प्लस पीला रंग मिलने से क्या बनता है या कौन सा रंग बनता है? तो आपका जो है जामुनी बनता है, संतरी बनता है, या फिर आंसर जो है आपका हरा। यहाँ पे एक चीज़ और है मैं बता दूँ तो, तो आप ज़रूर जो है वो यहाँ पे है हरा रंग। तो एक चीज़ और बता दूँ, साथ साथ में आप प्रैक्टिस करें और अपने आप से ही मेरे से पहले आंसर बता दें तो आपको पता चल जाएगा कि मेरे क्वेश्चन कितने सही हैं। तो मुझे कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि कितने हुए, तो ये आपके लिए एक रिवीजन भी हो जाएगी फटाफट से। ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन, वृत्त के अर्ध भाग को क्या कहते हैं? तो वृत्त के अर्ध भाग को हम कहते हैं अर्धवृत्त, राइट। आगे बढ़ते हैं, आगे है मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है आपका खुद का अपनी क्लास। तो आपका खुद का बनाया हुआ चैनल अपनी क्लास, और ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक फटाफट से पहुंच जाए। और टेलीग्राम ग्रुप भी ज़रूर join kare एंड वीडियो का लाइक भी ज़रूर करें। आपको लगता है कि कुछ हद तक हमें हेल्प मिल रही है तो बिल्कुल लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स में। सो, वृत्त का वह भाग जो चाप और जीवा से घिरा हो उसे क्या कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या वो जीवा है, क्या वो चाप है? तो आंसर जो है वो इसका मैं बता दूं आपको अवधा, राइट। बेकार टूटी फूटी वस्तुओं का चित्र, वस्तुओं के बने चित्र को क्या कहते हैं? क्या वो आलेख डिजाइन, वस्तु चित्रण या कोलाज? तो इसका जो सही आंसर है that is collage. Okay, option C. इंद्रधनुष के सबसे मध्य रंग कौन सा आता है? तो बिब ग्वायर को याद करें जो मैंने आपको पहले बताया था, V I B G Y O R. तो आपका सेंटर में आ रहा है जी, यानी कि आपका हरा रंग जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन बी। वृत्त के मध्य बिंदु को क्या कहते हैं? स्पर्श, केंद्र, व्यास। तो उसको कहते हैं हम, वृत्त के मध्य बिंदु को हम क्या कहते हैं? आप सभी जानते होंगे केंद्र। समषट्भुज का बाहरी बाहरी कितने अंश का होता है? तो यहाँ पे दोनों पूछ लिए गए हैं, तो वो होता है आपका 45 डिग्री का। तो ये आपका आंसर है। और फोर बाई फोर इंच माप की आकृति को क्या कहते हैं? आयत, कर्ण या वर्ग। तो इसका जो सही आंसर है वो है वर्ग। ओके, एक कोण से मध्य में एक कोण छोड़कर तीसरे कोण को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? क्या वो व्यास है, क्या वो कर्ण है या फिर अब्दा है? तो इसका आंसर क्या होगा आप मुझे ज़रूर समझाएं या फिर बताएं। और ओके, मैं ही बता देता हूँ। तो उसका आंसर जो है वो होगा कर्ण। ओके, सो नेक्स्ट, ये जो है आपके फाइव फाइव मार्क के क्वेश्चन है, तो आप फटाफट से देख लीजिए। पच्चीस नंबर के आपके बढ़ रहे हैं, टाइम वेस्ट नहीं करूँगा मैं ज़्यादा, आप जल्दी से इसे देख लीजिए, चाहे स्क्रीनशॉट भी खींच सकते हैं या फिर लिख भी सकते हैं, जो भी आपको सुविधाजनक लगे। तो यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा। और जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें आगे वाली एग्ज़ाम की वीडियो के लिए, और वो भी आपको सॉल्व मिलेंगे। और टेलीग्राम ग्रुप भी को भी ज्वाइन करें। और नेक्स्ट जो है आपका भाग घ, ओके, ये जो है आपका भागते हुए किसी जानवर का चित्र बनाओ पंद्रह नंबर का है। उड़ते हुए किसी पक्षी का चित्र करें, कोई सा भी ऑप्शन आपके पास है। दौड़ते हुए धावक का चित्रण करें। और दूसरा क्वेश्चन बीस नंबर का है, चार सेंटीमीटर अर्ध व्यास वाले वृत्त में फूल पत्ती का प्राकृतिक डिजाइन बनाएं या पंद्रह बाई दस सेंटीमीटर वाली आयत में टेबल लैंप शेड करके बनाएं सुंदर करके। या ऑप्शन और भी मिल रही है, चाक के डिब्बे पर सेब का चित्रण छाया और प्रकाश सहित पूरा करें। तो ये इस तरह से आपका पेपर है। अब आपको समझ आई होगी, समझ बन चुकी होगी कि किस तरह से पेपर जो है आपका आ रहा है। तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स में, और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। सो आपके एग्ज़ाम के लिए best of luck and thank you. And video अच्छा लगे तो ज़रूर एक बार शेयर कर दें और कमेंट ज़रूर करें। Thank you and have a nice day.